तो आपने बाहर का पिज़्ज़ा तो बहुत बार खाया होगा और वो बहुत महँगा भी रहता है और ज़्यादा टेस्टी भी नहीं लगता है, लेकिन अगर मैं आपको कहूँ कि आप घर में बहुत ज़्यादा टेस्टी और एकदम झटपट पिज़्ज़ा बना के खा सकते हैं, जो बहुत हेल्दी भी रहेगा और खाने में एकदम स्वाद भी मिलेगा आपको, तो आप उसको घर में बनाना ही ज़रूर पसंद करेंगे। तो चलिए आज मैं आप सबको बताती हूँ कि आप घर में बस कुछ ही मिनटों में कुछ इंग्रेडिएंट के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी पिज़्ज़ा कैसे बना सकते हैं और इसमें आप अपने फेवरेट और मनपसंद की टॉपिंग्स भी डाल सकते हैं। तो चलिए आज की ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाना शुरू करती हूँ, जिसे आप बच्चों की पार्टी या फिर कहीं बना के खा सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel easy cooking with Neelu पे। तो इंट्रो में तो आपने सब जान ही लिया होगा, तो चलिए अब हम लोग सीधे रेसिपी बनाने पे ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है बेस। तो ये जो बेस है ना, ये बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाता है और आप ना इसे एक से दो खरीद के ले आ सकते हैं ताकि आप उसे दो से तीन दिन के लिए यूज़ कर पाएँ अगर आपको पिज़्ज़ा खाने का बहुत मन कर रहा है। तो हमने यहाँ पे एक बेस लिया है, इसका साइज़ मीडियम है, आप इसका लार्ज साइज़ भी ले सकते हैं या फिर और स्मॉल साइज़ ले सकते हैं। और हमने यहाँ पे ली है ढेर सारी वेजिटेबल, जैसे कि यहाँ पे हमने लिया है पनीर, बेबी कॉर्न्स, शिमला मिर्च, प्याज और मशरूम। आप चाहें तो और सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं या फिर जो आपको पसंद है उसको आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब चलिए हम लोग ना बेबी कॉर्न और पनीर और मशरूम को ना थोड़ा सौते कर लेंगे, जिससे उसमें और फ्लेवर आ जाए, वो कच्चापन ना दे। तो यहाँ पे हमने एक नॉन स्टिक पैन लिया है, जिसमें हम लोग सबसे पहले ऐड करेंगे थोड़ा सा बटर और उसमें पनीर को कर लेते हैं फ्राई गोल्डन ब्राउन होने तक। और जब पनीर फ्राई हो जाए ना, फिर यहाँ पे हमने लिए मशरूम। तो मशरूम को हमने बॉईल कर लिया है दो से तीन मिनट के लिए। फिर इसे आप पैन में डालिए, थोड़ा बटर डालिए, उसके ऊपर डाल दीजिए ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा नमक। गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई के बीच में रखिएगा और बस ये सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए, तो जिससे जो हमारे मशरूम है ना उसमें अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा और वो एकदम सादे सादे नहीं लगेंगे। और बस मशरूम तैयार हो गए हैं, तो इसे हम लोग साइड कर लेते हैं और इसमें हम लोग फिर से डाल देते हैं थोड़ा सा बटर। इसमें हम लोग अब बेबी कॉर्न को भी थोड़ा सा पका लेते हैं, जिससे बेबी कॉर्न का जो कच्चापन है ना वो चला जाए। तो बेबी कॉर्न जो होते हैं ना ये बाज़ार में आसानी से नहीं मिलते हैं, लेकिन अगर आपको मिल जाए तो आप इसे ऐड कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा आपको फ्लेवर देते हैं, वरना ये ऑप्शनल है। और हमने यहाँ पे शिमला मिर्च एक कलर की ली है, आप चाहें तो और भी रेड कलर के बेल पेपर ले सकते हैं या फिर येलो कलर के बेल पेपर ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने तीनों सब्जियाँ सौटे कर ली है और प्याज और शिमला मिर्च को हम लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं, उसे बस आपको कट कर लेना है, जिससे जो पिज़्ज़ा है ना उसमें क्रंचीनेस आए, वो प्याज और शिमला मिर्च से ही आता है। लेकिन आप चाहें तो आप उसे थोड़ा सा सौते कर सकते हैं। और फिर हमने बेस पे लगा दिया है बटर, और बटर ऐड करने के बाद हमने यहाँ पे लिया है पिज़्ज़ा सॉस और इसे हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं और अच्छे तरीके से आपको इसे स्प्रेड कर लेना है।
यहाँ पे हमने ली है ये डाइस्ड मोज़रेला चीज़। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्यूब वाली मोज़रेला चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आप उसे थोड़ा सा घिस के डालिएगा। और ये जो डाइस होती है ना पिज़्ज़ा में यही चीज़ का इस्तेमाल होता है। और अब हम लोग सबसे पहले इसमें लगाएंगे प्याज को। तो प्याज को आपको ना जैसे कट करके उसका एक एक जो कली है ना उसको निकाल लेना है, फिर ऐड करना है। और शिमला मिर्च को भी कुछ इसी तरह से आप पतला पतला कट कर लीजिएगा। तो ये देखिए, इसे आप अपने हिसाब से जैसे आप चाहें वैसे अरेंज कर सकते हैं। फिर हम लोग इसमें मशरूम भी लगा रहे हैं। तो अब यहाँ पे हम लोग इसमें पनीर को लगा लेते हैं और फिर इसमें लगा देंगे हम लोग बेबी कॉर्न को। तो बेबी कॉर्न को ऐड करने के बाद अब हम लोग इसके ऊपर डाल देते हैं चीज़ को। तो ऊपर हम लोग ज़्यादा चीज़ को ऐड नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने बेस पे चीज़ को डाल दिया है बहुत सारा। आप चाहे तो ऊपर भी बहुत चीज़ ऐड कर सकते हो, बट जो सारी सब्जियां हैं ना वो दिखनी चाहिए ऊपर, इसीलिए हम लोग बहुत चीज़ को नहीं डाल रहे हैं। फिर हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं ऊपर से ऑरिगेनो। आप इसको ऐसे भी बेक कर सकते हैं। और फिर इसमें ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने ऑरिगेनो ऐड करने के बाद इसमें चिली फ्लेक्स डाल दिया है। चिली फ्लेक्स अगर आपके पास नहीं है तो आप घर में ना सूखी लाल मिर्च को पीस सकते हैं, उसके जो बीजे होते हैं वही तो चिली फ्लेक्स होते हैं। और उसके बाद हम लोग एक प्लेट ले लेंगे और प्लेट को हम लोग बटर से ग्रीस कर लेंगे। गैस पे एक नॉन स्टिक पैन चढ़ाएंगे, इसमें एक स्टैंड रख देते हैं। और जब पैन यहाँ पे हमारा गर्म हो जाए ना, फिर हम लोग प्लेट पे पिज़्ज़ा को सेट कर देंगे और फिर इसको पैन पे सेट कर देते हैं। ऊपर से कवर कर देंगे लिड से। तो लिड में जो होल होता है ना उसमें आप एक फॉइल लगा दीजिए जिससे भाप नहीं निकले, क्योंकि जो पिज़्ज़ा है ना वो भाप से ही पकेगी। और अगर आप चाहें तो इसे ओवन में बना सकते हैं 180 सेल्सियस। दो से तीन मिनट के लिए अगर आप इसे बेक कर देंगे ना तो जो चीज़ है वो बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। पैन में हमने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच से दस मिनट के लिए रखा था, तब जो चीज़ है ना वो मेल्ट हुई है, क्योंकि भाप से ना जो चीज़ होती है बहुत धीरे धीरे मेल्ट होती है और गैस का फ्लेम भी कम था। तो ये देख सकते हैं कि यहाँ पे जो चीज़ है वो सब मेल्ट हो गई है। अगर आप इसे डायरेक्ट पैन पे रख के बेक करेंगे ना तो जो बेस होगा वो जल जाएगा। तो यहाँ पे जो पिज़्ज़ा है उसे हम लोग निकाल लेते हैं। और यहाँ पे हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी वेज ओवरलोडेड पिज़्ज़ा बनके तैयार है, जो बहुत टेस्टी बना है। और ये आप एक बार ज़रूर बना के खाइएगा। तो अब हम लोग इसे कर लेते हैं स्लाइसेस में कट। और आप चाहें तो इसे बड़े स्लाइसेस में कट कर सकते हैं, छोटे स्लाइसेस में कट कर सकते हैं, जैसे आप चाहें। हम लोग तो इसे सिंपली चार स्लाइसेस में कट करेंगे कुछ इस तरह से। यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहें तो चाकू से भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमने इसे पहले से हाफ़ कट किया है, अब इसे फिर से हम लोग हाफ़ कट कर लेंगे।
और बस यहाँ पे हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी ये वेज पिज़्ज़ा बनके तैयार है। इसे आप खाइए और इन्जॉय कीजिए। ये आप किसी भी पार्टी में बना के खा सकते हैं या फिर कभी भी पिज़्ज़ा बना के खाने का मन कर रहा है तो आप तब भी इसे खा सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। और मिलते हैं आप सब अपने अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू और बाय बाय।